नमस्कार रह एपीजी पाट सालायाम भवताम समेशाम स्वागतम व्याहरामी अहम असमी डाक्टर राजक्मार मिस्रह अहम सामपरतम राश्टरिय संस्कित संस्थानेन संचालिते हरियाना संस्कित विद्या पीठे आदर्ज महा विद्याले साहित विवागे साहय का चारिपदे कारिर तोसमी आम भवताम समेशाम पुरस्तात काब्य प्रकासस्य लक्षणा विशैकम पाठम उपस्था पयामी भवंता इताः पुरो वर्ति पाठे सब्दस्य प्रकारत त्रयम घ्यात बन्ता है आसन सब्दाह थ्रिविधा पोत्ति वाचकह शब्दाह लाचादिकह सब्दाह बेंजगह सब्दैश्चə तत्र वाचादिकह य्य वर्तते तस्य भोधिकह सक्तिह अभिधा कत्ये ते लाच्छनिका यह सब्दह वर्तते तस्य बोधिका सक्ति लक्षना कत्थे ते ब्यंजका यह सब्दह वर्तते तस्य बोधिका सक्ति ब्यंजना कत्थे ते एतासू सक्तिसू या प्रतमा सक्ति आसीत अभिधा तस्याह अभिधा याह विस्तरम स्वरूपम भवंत इताह पुरो लक्षणायाहा भेदान ग्यास्यंती प्रितिय हेतु त्वेन रूधी ववती क्वचिच्च प्रियोजनम इती अत्र तदाकार पक्षत द्वयात तद उदाहरणम अपी ध्वयम स्याद एद दर्थम एव मम्मटेन द्वे उदाहरणे दर्सिते इधानिम क्रमपूर्वकम ते उदाहरने भवद्वी ग्यासेते तत्र प्रथमम उदाहरनम करमडी कुसलह इची साज्यते भवताम अववोधन आया केनापी वक्त्रा करमडी कुसलह इत्युकते चित्र करमडी इत्यर्थ मुख्यार्थ से बाधह जातह यतोही कुसलो नाम कुसान लाती आधत्ते वा सह कुसलह अर्थात यह गुरु आग्यया स्वनिमित्त पूजादी करनाये वा कुसान उत्पाट्टे लाती सहेव कुसलह इत केना पी वक्त्रा उच्चारिते तस्मिन करमडी कुसलह इती वाक्के कुसलह पदम बाधितार थमिव यतो ही चित्रकरमडी निर्तो जनह कथम कुसलो भवितुमर हती सतु स्वजीवने कदाचि दपी कुसान उत पाट्य नानितवान कुसलपदेन सय ववाच्चेह यह कुसान अतह मुख्यार्थ स्य बाधा वर्तते यती प्रथमा हेतु कितव्यापार ह। पुनस्च जुतियो हेतु रत्रसाध्यते यह कुसान लाती सहकुसलह अर्थात कुसोत पाटने मनागपी अनवधानत्वं स्यात तरही तत उत पाट इतु सरीरे विसेसतो हस्ते ब्रणोदयेन रक्तस्त्रावह निस्त एव अतह तत्र स्वविवेक प्रियोगह आवस्यकह योही बिवेकेन निर्बाधं कुसान उत्पाटिलाती सहकुसलह अतह यथा कुसोत पाटैता जनह स्वविवेकात स्वकर्मडी अर्थात कुसोत पाटन रूपकर्मडी सभलताम प्राप्य कुसल पदभाग अभूत तथाईव ताद्रस विवेचकत्वं चित्रकर्मडी कुसले जने पी अस्ती निगूधं। इत्थम रूढी हेतु कायाहा लक्षनायाहा हेतु द्वयम उपन्यस्य त्रतियम हेतु विप्रिणोमी त्रतिये हेतौ रूढी प्रयोजन वानेतरं यविमतं बर्तते। कर्मडी कुसलह इती लक्षनो दाहरणं रूढी ही संबलितं एव अतोत्र कथम रूढी ही इती निरूप्यते रूढीर नाम प्रसिद्धी। कुसलह स एव भवितुम योग्यह यो विवेच कत्वम आत्मनी निदध्यात। प्राक्तने काले केवलं कुसोत पाटे इतू हु कृते एव कुसलपद बेवहार प्राचलत। किन्तु कालांतरे न यह कोपी यस्मिन कस्मिन अपिकस्टे न विवेकेन चसाध्यमाने कारिये प्रवित्त ह सफलस्च जात ह। सह कुसल इती पदेन बेपदेश भाग अभवत। रूढी महिमना। इत्थम करमडी कुसलह इत्यस्मिन कुसल कर्म अयोगात मुख्यार्द बाध प्रथम हेतुना इत्यर्थ विवेच कत्वादी संबंध लक्षार्थ तत जोग इती दुती हेतुना। रूढी बलेन दक्छे चतुरेवा रूपेर थे लक्षना त्रती हेतुना। आचारि ममटह इव विशुनाथो पी स्वक्रन्थे रूडी लक्षनायाह उदारणं अत्यंतं सरलं रुचिकरंच ददाती। यस्यावबोध भाध्वी क्रेते चेत भावताम लक्षना विशेक ज्यानं भुयस्त्वेन द्रणं स्यात। कलिंगह साहसिकह उदारणं विशुनाथो ददाती। कलिंगो नाम दे सविसे सभूतल खंडः अचेतन रूपस्च अतस्तस्मिन साहसिकता कथमभितु मरहती। साहसा प्रवर्तते इति साहसिकह बीरह चेतना युक्तस चेत्ते अर्थ परकह सब्दोयं। अतोत्र मुख्यार्द बादह तज्योगेन हेतुना दुतियेन स्वसमिवेताह पुरुसाह अर्थात कलिंगस्थ पुरुसाह साहसिकह इति लच्छार्थ अत्रतती हेतु रूढिरियम यद कलिंग युद्ध समय सर्वे कलिंग निवासिनस तदा बीरह इताह आसन। तदारभ्य कलिंग पतस्य बीर परकह अर्थो रुढ्या किमवा प्रसिध्या क्रियते। गंगायाम घोस इति उत्तरती। गंगायाह संकेतितार्थो जलप्रवाह रूपह घोसस्य च संकेतितार्थ आभीराण, पल्ली, उटज कल्पां किन्टु जलप्रवाहे कस्यापी जनस्य घोस कथम स्थातुम प्रभवती। इति मुख्यार्थ बाध अर्थाद गंगा पदस्य यह जलप्रवाह रूपार्थ तस्मिन घोस पदस्य अनवयह कथम अपिभवतुम ना रहती। इत्यस्य अनवयानुपत्ते हे नुख्यार्थ बाध ततन गंगायाह तते घोस इत्याकारकम वाक्यम जायते गंगायास तते घोस इति वाक्ये सुरते अयं प्रसना समुदेती यत कथम वक्तरा साक्षाद गंगायास तते घोस एव नोचरितम कथम ते न गंगायाम घोस इत समाधत्ते प्रयोजन मनुद्धिस्य नमंदोपी प्रवर्तते इतिनेन भाव्यमत्रकेनापी गुरुना रहस्येन अतस्तत परियालोचिते वक्तु हु तटे सैत्य पावनत्त्वाज धर्मानाम प्रतिपत्ति रूप प्रयोजनम प्रकटितम्भवती अतोत्र प्रयोजन लक्षनायाम त्रयोपी हेतव समवाप्यंते गंगा पदस्य जलप प्रवाह रूपार्थे घोसार्थे चा परस्परम स्थिते असंभवाद अनवयानुपत्य कारणाद मुख्यार्थ बादह। निरूपयती करमणी कुसलह इत्यादव दर्व ग्रहनाद्य योगाद गंगायाम घोसह इत्यादवच गंगादीनाम घोसाद्याधारत्य असंभवाद मुख्यार्थ सेबाधे विवेचक त्वादव सामिपेच संबंधे रूडिदह प्रसिधे तथा गंगा तटे घोसह इत्यादे प्रयोजनाद ये साम न तथा प्रतिपतीही, ते साम पावनत्वादीनाम घरमानाम तथा प्रतिपादनाथमनह प्रयोजनाच मुख्ये न अमुख्योर्थो लचेते यत्सह अरोपितह सब्द ज्यापारह सांत्रार्थ निष्ठो लच्छणा ममटोक्तायां अस्यां ब्रिट्टव कानिचन पदानी व्याख्या सापेक्छानी वरतंते अतस्तेसां पदानां सरली करणं आवसकमिती उदभाब्या प्रोच्चते मुखे न अमुख्योर्थो लक्षते यदि वक्ता साक्षात स्वघोसमी सए गंगा तटे घोसा इती अकतायिस्यत तरही स्रोतु हुमनसी तट गतम सैत्य पावनत्वम कदाचित उदयम न अप्राप्स्यत यतोही गंगा तह बहुदूर वरती अपिस्थानं तट पदा विध यताम प्राप्नोती लोक ब्योहारे दृस्यत एव अतह अस्याम लक्षणायाम सब्द स्य यह मुख्यार्थो भवति तेन मुख्यार्थे न उपलक्षित अ मुख्योर्थो लक्षते करमणी कुसलह इती प्रथमे उदाहर ने कुसान लाती ती कुसलह रूप वित्पत्ति लभ्वेन अर्थेन मुख्येन उपलक्षितो मुख्योर्थ दक्ष लक्षते तथैवा गंगा पदस्य मुख्यार्थेन जलप्रवाह रूपेन उपलक्षितो मुख्योर्थ तट रूप लक्षते अतह काब्य प्रकास कारेन अमुख्योर्थो लक्षते प्रत्यपादी आरूपित सब्द व्यापारह सांतरार्थ निष्ठो लच्छना, आरूपितो नाम सब्दे कल्पितह, अर्थाज गंगा पदस्य मुख्यार्थस्तु जलप्रवाह रूप एव, किन्तु गंगा सब्दे तट रूपार्थ कल्पितह, एद दर्थम ममटेन आरूपितह इती वि सांतरार्थ निष्ठ, इती पदम सब्द व्यापारह स्य विशेशन रूपिण प्रियुक्तम वर्तते, अंतरम नाम व्योधानम, तेन सह वर्तते इती सांतरह, मुख्यार्थ बादाज जुपस्थित्या, ब्यवहितो युर्थो लक्षे रूपह, तन निष्ठ, तद विश इतीर्थ, इतानिन काब्य प्रकासकारो ममटह, अर्थांतर संक्रमित वाच्य धुन्यादी विवस्थायें, लक्षणाम विवजते, लक्षणायाह भेदाह, स्वसिध्धय पराक्षेपह, परार्थम स्वसमरपडम, उपादानम लक्षणम, चेती, उक्ता सुध्धै वसा जुधा, स्वसिध्धै पराक्षेपह, उपादानम, परार्थम स्वसमरपडम, लक्षणम, चेती सा सुध्धा, एव जुधा उक्ता, अर्थात, लक्षणा प्रथमतो जुधा, उपादान लक्षणा, लक्षण लक्षणा भेदेन, इमे उपादान लक्षणा, लक्षण पदार्थानवय विशयत्व सिध्धै पराक्षेप परस्य असक्यार्थ स्य कुंत्यादे आक्षेप उपादानम उपादान लच्छन इत्युच्चते गंगायाम घोस इत्यादव परार्थम परस्य असक्यस्य तीरादे ह Reed अनवय बोधार्थम समर्पडं स्वस्य सक्यार्थस्य प्रवाहादेह समर्पडं क्यागह इती लच्छन लच्छना साहित्ती दरपणकारो विश्वनाथ एत योहो दोयोहो उपादान लख्छना लख्छन लख्छन योहो सोरूपम किन्ची पिस्तिरत रूपेंड प्रिथक प्रिथक कारिकया करोती एत द भीपरीतम ममटह एकस्यामेव कारिकायाम लख्छना प्रकार दोयस लख्छनम विधत् मुख्यार्थस्येतर आक्षेपो वाक्यार्थे न्वय सिध्धये स्यादात मनोप्यु पादाना देशो पादान लक्षणा यत्र वाक्यार्थे अनवय सिध्धय सवदह स्वमुख्यार्थात अन्यस्य अर्थस्य आक्षेपम करोती स्वस्यापी उपादानं इस्थिरंभवती तत्रोपादान लच्छना तथाच लच्छन लच्छना यथा अर्पणं स्वस्य वाक्यार्थे परस्यान वय सिध्धय उपलक्छण हे तूत्वा देशा लक्छण लक्छणा यत्र सवदह परस्य अनवय सिध्धय स्वस्य अर्थस्य अर्पणं करोती तत्र लक्छन लच्छना भवती अयम लच्छना प्रकारह दर्शन ग्रंथे नामांतरेन ग्यायते तत्र उपादान लच्छना जहत स्वार्था इती नामना ग्यायते लच्छन लच्छनाच जहत स्वार्था इती नामना ग्यायते इत्थम लच्छना प्रकारम उपस्थाप्य साम्प्रतम भवताम पुरस्ता तत उदाहरणं प्रस्टु यते, कुंताह प्रविशंती यस्टय प्रविशंती इत्यादव कुंताद भी आत्मना प्रयोगसिद्यर्थं स्वसंजोगिन पूरुसा आक्षिप्यंते तत उपादानेन इम लच्छना सरव प्रथमं उक्त भृत्यनुसारेड उपादान लक्षनायाह उदाहरण द्वयं ममटह प्रस्टोती कुंताह प्रविशंती यस्टय प्रविशंती चर्व अत्र कुंताह अचेतनाह तेसु प्रवेस्क्रियायाह योगिता नास्तिती कारणात कुंताह पदम स्वार्थसिद्धय स्वसंजुक्तान पुरुसान कुंतधारिन आक्षिपती तदा सब्दाकारह कुंतधारिन पुरुसाह प्रविसंती इति जायते अत्र कुंताहा पदं वार्दसिद्धाये स्वसंजोगिना पुरुसान यद आक्षिपती तेन स्वस्यापी सत्ता अन्यस्यापी उपादानम ग्रहनम वेती कारणात उपादानम लच्छना इत्थमेव यस्टया प्रविसंति इत्य उदाहरने पी यस्टी नाम स्वयं क्रिया संपादन असंभवाद तद चेतन अत्वाद तत संजोगिना पुरुसाह आक्षिप्यंते उपर युक्तो दाहरन द्वे प्रथमे उदाहरने कुंत गत तैक्षिनस्य कुंत गत बाहुल्यस्यवा पुरुसे सुप्रतिते हे प्रियोजनम दुतिये उदाहरने पी प्रियोजनम समानाकारमिव अर्था यस्टी गत मारकता प्रतिपाजनम प्रियोजनम अथवा यस्ट गतं बाहुल्यस्य पुरुशेशु प्रतिती प्रयोजनं। गतं बाहुल्यस्य पुरुशेशु प्रयोजनं। गतं बाहुल्यस्य पुरुशेशु पुरुशेशु पुरुशनं। गतं बाहुल्यस्य पुरुशेशु प्रतिती प्रयोजनं। नवारूधिरियम ब्यक्त्य मिना भावित्वात्तू जात्या ब्यक्तिराचिप्यते यथा क्रियताम इत्यत्र करता कुरू इत्यत्र कर्म प्रविस्पिंडिम इत्यादव ग्रियम भक्षय इत्यादिच अर्थार्द मीमान्सकाचार्यानाम कतिपयानाम मते गौरेनु बंधि वाक्यम उपाधान लच्छना याहा, किन्तु कथम अस्तियत्र उपाधान लच्छना इति ममटानु सारमिव दरसयामी, गौरेनु बंध्य इत्यादव सुर्ति चोधितं, अनुबंधनम कथम ये स्यात, सुर्तेहे प्रभुसम्मित तया अनुबंधनस्य अवस्य मुख्यार्द बाधा, इति हेतोह जात्या गोत्य रूपया ब्यक्ती आच्छिप्पेते लक्छते लक्षनया बोध्यते इत्यर्थ, इदानिम येदि प्रसन हस्यात यद जात्या ब्यक्ते रपी स्वत इवबोधा, अतो नात्रल लचनया प्रसंग तरी ममटा भुयो पीमि जातिया व्यक्ति राच्छिपते नतु सब्दे नोच्चते अर्था जाति द्वारा व्यक्ति आक्षिताभ होती तद अर्थम प्रथक रूपे न सवत बेवहार नक्रेते विशेश्यम ना विधा गच्छे छीन सक्तिर विशेशने अर्था सब्दह मिमान सकमते गो पदस्य विशेशन भूतह गोत्य रूपम अर्थम अवबोध्य विर्यत व्यापारो भवती तदनु सच गोव व्यक्ति रूपम अर्थम विशेशे भूतम च प्रतिपादेती यतोही सब्दह विशेशने एव छिन सक्तिर भवती अतोत्र उपादान लच्छना मिमांसक मते किन्टु प्रयोजनमस्ती ननु प्रयोजना भावेपी रूधी कुतो अनस्यात तत्राह नही अत्र रूधी रफी किन्टु व्यक्तिम बिना जाती स्थातुम्न प्रभती अतह अभिना भावकारना जात्या व्यक्ते रनुमानं किम्वा आक्षेपह क्रियते अतोत्रन लच्छना प् अच्छा भुवती तस्याहा पूर्ती ही अध्याहारेन अथवा आक्षेपेन भुवती। अच्छा भुवती तस्याहारेन अध्याहारेन अथवा आक्षेपेन भुवती। अज्छा भुवती तस्याहारेन अथं पूर्ति और आक्षेपेन भुवती। अठो अर्थसंगति स्वत एव बिना त्वया पदस्य उच्चारनात लेखनात वाजायती अतो त्र अर्था ध्याहार वादो वर्थते यमे वैस्थिती दूतिये कुरू रूपे उधारने पिबोध्या किन्तु सब्दा ध्याहार वादसे ये दो उधारने श्तह प्रविस प पदेन ग्रिहम पदम आक्छिप्वेते पिंडिम पदेन सह भक्षय क्रिया पदमच अतो यथा उपर्युक्तेसु उदाहरनेसु अर्थसंगते आक्छेपह क्रियते तथैव गउरनु बंध्य इत्ति उदाहरने पी आक्छेपह एवक्रियते नचलक्छना इत्तम मिमान्सकानाम गउरनु बंध्य इत्ति उदाहरने लक्षनायाह और प्रसंगम साधैत्वा आचारिममट दुतियम उदाहरनम अपि खंडैतुं उपक्रमते पीनो देवदत्तो दिवान भूंते इत्त्यत्र रात्रिभोजनम च न लक्षते सुरुतार्था पत्ते अर् उदाहरने स्मीन इयम विशेस्ता यदिदं पदलक्षनायाह उदाहरनम नभुत्वा वाक्य लक्षनायाह उदाहरनम बर्तते मिमान्सकाह अर्थ वाद वाक्यानाम प्रासस्त्ये लक्षनाम मत्वा वाक्ये पी लक्षनाम स्विक्रुवंती गउरनु बंध्य इत्त्य उद दिने अभुन जानों देवदत्ता कथम पीनेतां प्राप्नुयात अतो मुख्यार्थ भादह तदनु लक्षनेया रात्री भोजनम लक्षते किन्टु कावे प्रकासकारों ममटो नात्र लक्षना प्रसंगम बनुते। मिमांस काहा प्रत्यक्ष अनुमानादी प्रमाडई ही समम अर्था पत्तिम अभी प्रमाड़ रूपेड मनवते। अत्र देवदत्तह पीनह अयम उपपद्यमानोर्थ रात्री भोजनम चा एतस्या अनुपपद्यमानस्य अर्थस्या उपपाद्यकी भूतोर्थ। यदि देवदत्तह दिने पीन खादेत रात्रा वपिचन खादेत तरहिसा पीनो भोजनम न योग्याः। दिने अभुणजानो जनो रात्री भोजनम बिना न पिनता अप्रापनोती अतोत्र अनुपपद्यमानोर्थ दिने अभुणजानस्य देवदत्तस्य रात्री भोजन कलपना क्रेते। इया मेवास्ती अर्था पत्ती ही इत्थम अर्था पत्ती रपीती विधा भवती द्रिश्टा अर्था पत्ती ही सुर्ता अर्था पत्ती इती भेदात। यत्र अनुप पद्यमानार्थम कोपी जनह स्वनेत्रा भ्याम भिलोक्य तदुपाज की भूतार्थ कल्पनाम करोती तत्र द्रिष्टार्था पत्ती यत्र चजनह यस्य कस्यापी जनस्य अमुखात अनुप पद्यमानार्थम सुर्त्वा तदुपाज की भूतार्थ कल्पन प्रश्तार्था पत्ति पीनो देवदत्त दिवान भूंगते इत्त उधारणाम द्रिष्टार्था पत्ते है शुर्तार्था पत्ते श्चापी भवतु मरहती। इत्यत्र तटस्य घोसाधी करणत्त सिध्धय गंगा सब्द स्वार्थमर्पयती इत्तेव मादव लच्छन लच्छना इमे द्वे अपि उपादान लच्छना लच्छनाच सुध्धा लच्छना इतुरूपेड मन्येते। केन कारणेन इमे सुध्धे लच्छने भवत इत्याकांचाया ममटो वक्ती उपचारेण अमिस्रितत्त्त्त्त्त अर्था यत्र परस्परम भिन्न पदार्थ द्वे साध्रिस्याती सै महिवना भेद प्रतीतिर नस्यात सभवति उपचारह। तेन उपचारेण अमिस्रितत्त्तत्त अर्था अत्यांत भिन्न पदार्थ यत्र मनागपी साध्रिस्याम न स्यात सेवो पचारह। यत्र साध्रिस्याती रिक्तह अन्या सामिप्यादी रूपह संबंधह लच्छना प्रियोजकह स्यात तत्र सुधा लच्छना। इत्तम उपचार रहिता लच्छना सुध्धा लच्छने ची कत्यते उपचार सहिता चा लच्छना अग्रे वक्षेमाण गौणी लच्छना कत्यते इदमेवन दरम दोयो हो सुध्धा गौणी लच्छन यो हो अर्था सुध्धा गौणी लच्छन यो हो भेदक धरम उपचा प्रतिपादे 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 लक्ष रूप टतादे ही गांगा दी सब्द प्रतीपादने त्त त्वस्त अर्था गंगा त्वस्त अर्था. लक्ष लक्षकयो हो तट जलप्रवाहयो हो अभेद प्रतितव एव सैत्य पावनत्य रूपस्य धर्म रूप प्रियोजनस्य प्रतिती भवतु मरती। अर्थात तीरे गंगादि सब्द प्रियोगह गंगागत सैत्य पावनत्य प्रतिती इत्यर्थ। सैत्यादी प्रतितिस्तु गंगा त्वेन तटस्य प्रतितावे वजायते न तु गंगा संबंध मात प्रतिताव न वा तीर मात प्रतिताव तथासती गंगा तदेगोस इत्यत्रापी संबंध प्रतिते है सक्य लक्ष प्रतित्यों हो फल भेदो नस्याद अता सुधायाम पी लक्षणायाम अभधप्रतिते न ताट्यस्थ्यम भेदकम किन्टू पचार अमिस्रण मेव भेदकम इति भाव इदानिम भवतां समेसाम पुरस्ताथ विसय संग्रह क्रियते भवंतह प्रसुतेशमिन पाठे लक्षणा विसयकान वादान पठित बंतह पवणत हल सर्व प्रतमम उपादान लख्शनाम पठित बन्त ह, तदनत्रम लख्शन लख्शनाम पठित बन्त ह। द्वयो हो उपादान लच्छना लच्छन लच्छनयो हो उदारनम स्वरुपम इत्थम प्रस्तवती स्वसिध्धय पराक्षेप परार्थम स्वसमर पड़म उपादानम लग्छडम चेत युकता सुध्धय वसा द्विधा तत्र स्वस्य अर्थ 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 स्वस्य अर पटित वंता है धन्यवाद हो